सार, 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 सुरी बैठिये, बैठिये, समापत हो गया, धन्यवाद सर, सार, जो नई लोकसभा गठित हुई है और नई सरकार का गठन हुआ है, आप बैठिये, उसके बाद, महामहिम राष्टरपति का पहला अभिवाशन हमने सुना, राष्टरपति जी, देश के सरोच सविधानिक पत पर बैटी हुई व्यक्ति है, तो सविधानिक पत की जो मर्यादा होती है, उनका पालन वहाँ से शुरू होता है और हमका आजर करते हैं, लेकिन हमने पहली बार देखा इस बार, कि जब मोदी जी ने राष्टरपति भवन जाकर, राष्टरपति द्रवपदी मुर्मुजे के सामने सरकार बनाने का दावा पेश किया, तो सभी आखबार में एक फोटो प्रसिद्ध हुआ, एक पिक्चर पब्लिश हो गया, कि राष्टरपति जी ने आपने हाथों से मोदी जी को दई और चिनी मिठाई खिलाई, कि राष्टरपति जी के कारी को बारे में शच्चा नहीं करें, कि राष्टरपति जी के कारी को बारे में शच्चा नहीं करें, राष्ट्रपती जी एक ऐसे व्यक्ति है वो किसी पार्टी की नहीं होती राष्ट्रपती जी पूरे देश की है राष्ट्रपती जी बीजेपी की है राष्ट्रपती जी कॉंग्रेस पार्टी की है शीवसाना की है सब की है हमारी सब की है तो राश्टर पती जी ने मुझे लगता है कि नेता उपक्षर आवल गांधी जुको भी बुलाना चाहिए घृची ने खिरिपया राश्टर पती जी के बारे में चर्चा नहीं करे हम कितनी होगा राश्टर पती जी राश्टर पती जी सविधान की सवरक्षख है लेकिन राष्टे पुठीजी का जो भाषन है हमने सब ने सुना उस पर बोलिये उसमें हर पन्ले पर जूटी जूट है हर पन्ले पर जूट है वहिसे राष्टे, पूठीजी आपने भाषन में कहती है मानने रावचाप के लोगों ने लगातार तिसरी बार स्तीरा और स्पष्ट बहुमत की सरकार बनाई है और गडबदन की सरकार छे दशक्य बाद बनी है ये गलत है मोधी जी की सरकार अलबमत की सरकार है कृपिया मोधी जी की सरकार अलबमत नहीं है जनता ने भर्तिय जनता पार्टी को बहुमत मुक्त किया है मोधी जी कंग्रेस मुक्त संसदर भालत की भाषा कर रहे थे लेकिन देश की जनता ने भर्तिय जनता पार्टी को मोधी जो बहुमत मुक्त किया है आप चार सो पार शुरू ने किया धन्यवाद किया तीन मिनेट आपको च्यार मिनेट मिल गई यही तो इसलिए तो हम बोलते हैं स्वाविधान खत्रे में है यह आपने यह सीनियर मेंबर है तो गागर में सागर भर सकते हैं 2216 पराटक गयो 240 मीसे 50 सिटे तो आपने चोरी की है आपको वह मत नहीं मिला हाई उत्तरकेश में और इसलिक में हुआ सुमात्त करें मानने सदेश से सुमात्तुवा जो महोटी कम मार्जिन से आप जीते है वह आपने स्टोरी की है अब कोर्ट में मामला जाएगा